दोस्तों आज मैं आप लोगों को काले हिरन के बारे में कुछ रोचक जनकारिया दूँगा तो चलिए शुरू करते हैं काले हिरन को भारतिय म्री गत्वा हिरन की रूप में जाना जाता है इसकी उचाई 24 से 84 सिंटीमेटर तक होती है नर काले हिरन का वजन करीब 20 से 60 किलोगराम तक होता है दोस्तों की आपको पता है काले हिरन को लगभग लुप्त प्राय जानुवरों की शिरेडी में शामिल किया गया है क्यूंकि इनकी संक्या काफि कम बच्ची है दोस्तों क्या आपको पता है काले हिरन के तीस नर्गुर सुत्र होते हैं दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी की काले हिरन के प्रमुक्षिकारियों में भेडिये चीते और जंगली कुते शामिल होते हैं भारती उप महादीपों में काले हिरन, रेगिस्तान, तटी छेत्रों और पहाडों में देखी जा सकते हैं। काले हिरन को गर्म जलवाईू बहुत पसंद होते हैं। इसलिए अधिकतर रेगिस्तानों में पाए जाते हैं। दोस्तों ये रात के दोरान आराम करते हैं और दिन के दोरान सक्री होते हैं। काले हिरन भारत के कई संरच्छी छित्रों में पाय जाते हैं। काले हिरन को भारती हिरन या क्रिस्नी मिर्क के नाम से जाना जाता है। इंगलिस भाषा में इसे ब्लैक बग कहा जाता है काला हिरन पंजाब हर्याना और आंधरा प्रदेश का राजे पशुप माना जाता है नर काले हिरन के सिंग चक्राकार होते हैं जो की तकरीबन 35-65 सेंटीमेटर लंबे हो सकते हैं दोस्तों काले हिरन शाकाहारी होते हैं इनका मुख्य भोजन घास होता है वन्य जीव सनरचण के तहट भारत में काले हिरन के सिकार पर पाबंदी लगाई गई है क्योंकि इनकी जन्संख्या काफी कम बच्छी है दोस्तों कि आपको पता है काला हिरन, सदेव, जुन्ड में रहना पसंद करते हैं अगर इनकी जीवन काल के बारे में बात करें तो ये करीब 10-15 साल तक जीवित रह सकते हैं भेडिये, जंगली कुत्ते और चीते इनके मुखे दुश्मन माने जाते हैं जो कि अधिकतर इनका शिकार करते हैं तो दोस्तों ऐसी जनकारे के लिए वेडियो को लाइक करें, चनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद